हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Plus Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको रिबूट पर टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने व्हाट्सएप को जो है ना रीसेट करना है, यानी कि व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए आप अपने व्हाट्सएप को उंगली से दबा के रखिए, आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर ये जो आई बटन है इसे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको पहले तो क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा क्लियर कैच का, इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको इसे दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे ओके करना है। आपका इस बार यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की जो वो व्हाट्सएप की जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने व्हाट्सएप को अपडेट करना है। अगर ये अपडेट नहीं है तो कैसे करेंगे, देखिए आप अपने मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करिए, आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में लिखना है व्हाट्सएप, व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है। आपका जो व्हाट्सएप आएगा ना सामने, तो ये व्हाट्सएप के सामने अगर ये ओपन की जगह अगर अपडेट लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों होता है क्या है, अगर हमारा व्हाट्सएप जो है कभी कभार अपडेट नहीं होता है ना, तो इससे हमारे व्हाट्सएप के अंदर छोटी मोटी कमियां आने लगती है, तो आपको अपने व्हाट्सएप को अपडेटेड जरूर रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। रीसेट आप लिखेंगे ना तो आपको जो है ना नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा थोड़ी देर में यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है, आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।